तो दोस्तों क्वेश्चन है, मुलायम को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Option A grater, option B tender, option C whisk या फिर ऑप्शन डी स्कीमर। तो इसका आंसर गेस करने के लिए आपको दिया जाता है पाँच सेकंड का समय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी टेंडर। मुलायम को अंग्रेजी में टेंडर कहा जाता है। तो कैसे पहले आपको इसका मीनिंग पता था, कमेंट करके जरूर बताएं। और आज के लिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, छलनी को english में क्या कहा जाता है? और सेकंड क्वेश्चन है, मथनी को english में क्या कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में अपना आंसर देना ना भूले। तो दोस्तों अगर आप इनका मीनिंग नहीं जानते हैं और आप जानना चाहते हो कि इनका मीनिंग क्या होता है, तो हम पूरी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर आई बटन में डाल रही है, उस प्लेलिस्ट को जरूर चेक कर ले, क्योंकि उस प्लेलिस्ट में ऐसे कई सारे वर्ड है जो हमारी डेली लाइफ में यूज होते हैं लेकिन हमें उनके मीनिंग english में पता ही नहीं होते। तो उस प्लेलिस्ट को जरूर चेक कर ले और ऐसी अधिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूले और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, जिससे कि आपको आने वाले सब वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। हमारी मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Help hai beta. धन्यवाद।